दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, सीएम नीतीश का निर्देश, अस्पतालों में ऑक्सीजन और दवाएं हर हाल में उपलब्ध कराएं। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को राज्य में कोविड 19 से संबंधित स्थितियों की समीक्षा की। एक अन्य मार्ग स्थित संकल्प से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से आयोजित इस उच्च स्तरीय बैठक में उन्होंने आला अधिकारियों को निर्देश दिया कि हर हाल में दवा और ऑक्सीजन की उपलब्धता सुनिश्चित कराएं। बैठक के दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना संक्रमण के मामले प्रतिदिन तेजी से बढ़ रहे हैं। विशेषज्ञ के अनुसार अभी और बढ़ने की आशंका है। निर्देश दिया कि आईजीआईएमएस सहित सभी सरकारी अस्पतालों में कोविड बेड की संख्या बढ़ाई जाए। सभी निजी अस्पतालों में भी कोविड बेड की संख्या को बढ़ाए। टीकाकरण कार्य में और तेजी लाए। कोरोना जांच की संख्या बढ़ाने के साथ साथ जांच की रिपोर्ट जल्द उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। इससे संक्रमितों का समय पर इलाज किया जा सकेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में श्राद्ध और शादी समारोह पर होगी सख्ती, कोरोना गाइडलाइन का करना होगा पालन, पुलिस मुख्यालय का सभी जिलों के एसपी को निर्देश। जी हां, कोरोना की बढ़ती रफ्तार पर रोक लगाने के लिए सरकार द्वारा लगाए गए प्रतिबंध का सख्ती से पालन कराया जाएगा। इसमें शादी समारोह और श्राद्ध कार्यक्रम में तय मापदंडों से अधिक लोगों की मौजूदगी नहीं होने दी जाएगी। एडीजे विधि व्यवस्था अमित कुमार ने सभी जिलों के एसपी को इसे सुनिश्चित कराने के लिए आदेश जारी किया है। थाना अध्यक्ष के माध्यम से एसपी इसका पालन सुनिश्चित कराएंगे। कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए सरकार द्वारा 18 अप्रैल को गाइडलाइन जारी किया गया है। राज्य भर में नाइट कर्फ्यू है। इसके अलावा धार्मिक संस्थानों को श्रद्धालुओं के लिए बंद कर दिया गया है। भीड़ भाड़ को नियंत्रित करने के लिए कई अन्य कदम उठाए गए हैं। शादी समारोह के साथ श्राद्ध कार्यक्रम के आयोजन पर रोक नहीं लगाई गई है, पर इसमें लोगों की मौजूदगी सीमित कर दी गई है। ऐसे आयोजन में अधिकतम 100 व्यक्ति तक शामिल हो सकते हैं। लगन का मौसम शुरू है, गाजे बाजे और बारात भी निकल रहे हैं। ऐसे में समारोह में 100 से ज़्यादा लोगों की उपस्थिति ना हो, इस पर विशेष फोकस किया गया है। बड़ी खबर, बिहार में लॉकडाउन जैसे हालात, रेलवे ने किया बड़ा ऐलान, 46 पैसेंजर ट्रेनें बंद। बिहार में कोरोना महामारी का संक्रमण काफ़ी तेजी से फैल रहा है। राज्य के कई जिलों में प्रशासन की टीम ने वीकेंड लॉकडाउन का ऐलान किया है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण से राज्य सरकार काफ़ी चिंतित है। सोमवार को सीएम नीतीश ने राज्य के सीनियर अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की और उन्होंने आवश्यक कदम उठाने के निर्देश दिए। इसी कड़ी में रेलवे ने एक बड़ा फैसला किया है। बिहार में चल रही 46 पैसेंजर ट्रेनों को बंद कराने का ऐलान किया गया है। सोमवार को ईस्ट सेंट्रल रेलवे की ओर से जारी किए गए आदेश के मुताबिक कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए तेईस जोड़ी मेमो और डेमो पैसेंजर ट्रेनों को बंद करने का ऐलान किया गया है। दूसरी तरफ़ सीएम नीतीश ने कहा, बिहार में अभी और बढ़ेगा कोरोना, अधिकारियों को हर ज़रूरी कदम उठाने का दिया निर्देश। बिहार में तेज़ी से बढ़ते कोरोना के मामले को देखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को आला अधिकारियों के साथ बैठक करके हालात का जायजा लिया। सीएम ने इस बैठक में अफसरों से कहा कि राज्य में कोरोना का संक्रमण अभी और बढ़ सकता है। ऐसे में उन्होंने कहा कि अधिकारी परिस्थिति के अनुसार हर जरूरी कदम उठा, सरकारी या प्राइवेट हॉस्पिटल में ऑक्सीजन की जो जरूरत है उसको पूरा करने के लिए हर जरूरी कदम को उठाया जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि कोरोना टेस्ट की संख्या को और बढ़ाया जाए, जांच की रिपोर्ट जल्द उपलब्ध कराया जाए, इसका ख्याल रखा जाए कि कोई भी बेवजह अपने घर से बाहर न निकले। बिहार के इस जिले में लॉकडाउन का ऐलान, डीएम ने उठाया बड़ा कदम। जी हाँ, बिहार में कोरोना संक्रमण का कहर जारी है। राजधानी पटना के अलावा अन्य जिलों में भी कोरोना की दूसरी लहर बड़ी तेजी से फैल रही है। कोरोना की रोकथाम को लेकर नवादा के डीएम ने एक बड़ा कदम उठाया है। जिलाधिकारी यशपाल मीणा ने चार दिनों के लिए कंप्लीट लॉकडाउन का ऐलान किया है। डीएम ने वर्चुअल मीटिंग के बाद यह फैसला लिया है। नवादा के जिलाधिकारी ने यशपाल मीणा के चार दिनों के लिए संपूर्ण लॉकडाउन का ऐलान किया है। उन्होंने फिलहाल चार दिन के लिए यह निर्णय लिया है। बताया जा रहा है कि आगामी शुक्रवार से लेकर सोमवार तक सारे बाजार बंद रहेंगे। सिर्फ और सिर्फ आवश्यक चीज़ों की दुकानें को खोलने का आदेश दिया गया है। राजद के लिए बुरी खबर, रांची हाईकोर्ट से जमानत के बावजूद फिर टली लालू की रिहाई, आरजेडी समर्थकों में निराशा। जी हां, रांची हाईकोर्ट से जमानत मिलने के बावजूद लालू प्रसाद यादव की जमानत फिर से टल गई है। 18 अप्रैल को मिली जमानत की शर्तों के मुताबिक उन्हें जमानत का बॉन्ड भरना है, लेकिन रविवार को हुई बार काउंसिलिंग की बैठक में वकीलों ने खुद को 2 मई तक अदालत कार्य से अलग रखने का फैसला लिया है। अब लालू की जमानत का बॉन्ड 3 मई के पहले नहीं भरा जा सकेगा। बॉन्ड भरे जाने के बाद ही उनकी रिहाई संभव हो पाएगी। बिहार के सभी मेडिकल कॉलेज में लगेंगे क्रायोजेनिक ऑक्सीजन टैंक, खत्म होगी ट्रांसपोर्टेशन और स्टोर की झंझट। राज्य में ऑक्सीजन की किल्लत अभी भी बनी हुई है। सूचना के अनुसार कुछ अस्पताल अभी भी मरीजों को ऑक्सीजन की कमी का हवाला देकर डिस्चार्ज कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ केंद्र की ओर से बिहार के लिए एक सौ चौरानवे मीट्रिक टन का कोटा निर्धारित करने के बाद भी पूरी क्षमता से ऑक्सीजन की आपूर्ति संभव नहीं हो पा रही है। स्वास्थ्य विभाग ने स्टोरेज क्षमता को बढ़ाने के लिए राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज में 20 केएल के क्रायोजेनिक ऑक्सीजन टैंक लगाने का निर्णय लिया है। जानकारी के अनुसार वर्तमान में पटना एम्स में 30 केएल, पारस अस्पताल में 20 केएल, एसआईसी अस्पताल में 10 केएल और एसकेएमसीएच अस्पताल में 10 केएल क्षमता वाले क्रायोजेनिक ऑक्सीजन टैंक की लगी हुई है। बिहार में मिले 11,801 नए मरीज, लगभग 20,000 टेस्ट कम हुए। पटना में सबसे ज्यादा 2720 न्यू पॉजिटिव केस। जी हां, सोमवार को बिहार सरकार की ओर से जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक राज्य में पिछले 24 घंटे में कुल 11,801 नए कोरोना मरीज की पहचान की गई है। राजधानी पटना में एक बार फिर से सबसे ज्यादा 2720 न्यू पॉजिटिव केस मिले हैं। इसके अलावा गया जिले में 655, सारण जिले में 560, औरंगाबाद जिले में 550, बेगूसराय जिले में पाँच सौ उनचास और गोपालगंज जिले में 500 मरीजों की पहचान की गई है। केंद्रीय विद्यालय में प्रवेश प्रक्रिया स्थगित। जी हां, केंद्रीय विद्यालय संगठन ने सत्र 2021-22 के लिए चल रही प्रवेश प्रक्रिया को तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दिया है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले को देखते हुए केवीएस की तरफ से यह निर्णय लिया गया है। कोरोना संक्रमण कम होने और स्कूल आदि खुलने के बाद नामांकन प्रक्रिया शुरू की जाएगी। पप्पू यादव ने कहा, मौत का आंकड़ा छुपा रही है नीतीश सरकार, पटना में ही जल रही है सौ चिताएं। जी हां, जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव बिहार सरकार पर कोरोना से मरने वालों का आंकड़ा छुपाने का आरोप लगाया है। पूर्व सांसद पप्पू यादव ने कहा कि बिहार में प्रतिदिन कोरोना से सैकड़ों मौतें हो रही है, बिहार सरकार मौत के आंकड़े को छुपा रही है। सोमवार को जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए कहा कि बिहार के अस्पतालों में जल्लाद और स्वास्थ्य विभागों में किल्लर बैठे हुए हैं। इन सबका एकमात्र उद्देश्य मरीजों को मारना है। इन अस्पतालों ने मरीजों को मरने के लिए छोड़ दिया है। अधिकतर निजी अस्पताल बगैर इंफ्रास्ट्रक्चर चल रहे हैं। अगर सरकार बिहार में कोरोना की लहर को तोड़ना चाहती है तो कोविड अस्पतालों को सेना के हवाले कर देना चाहिए। महावीर मंदिर की ओर से मुफ्त डॉक्टरी परामर्श की व्यवस्था, सुबह 10 से शाम 5 बजे तक कभी भी कॉल कीजिए, कोरोना संक्रमण से संबंधित समस्या का होगा समाधान। जी हां, पटना के महावीर मंदिर की तरफ से टेलीमेडिसिन की विशेष व्यवस्था की गई है। डॉक्टरों का नंबर जारी किया गया है, जिनसे निर्धारित समय पर फोन से सलाह ली जा सकती है। इस व्यवस्था से परामर्श पूरी तरह से निःशुल्क होगा। सबसे पहला महावीर वात्सल्य अस्पताल है, जिनका परामर्श का समय सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक होगा, जिनमें डॉक्टर अभिषेक कुमार, जिनका mobile number double nine eight four eight five three four double six, doctor Priyanka Kumari eight two five two zero one five zero seven six, doctor Shiv Kumar Singh nine six three nine six three zero six zero one, Shweta Raj eight two one zero one three two six seven nine और doctor A K Sinha seven nine zero nine zero double three eight three one. इसके अलावा महावीर आरोग्य संस्थान, जिनके परामर्श का समय सुबह दस बजे से शाम छः बजे तक होगा, जिनमें doctor Rakesh Kumar, doctor B P Singh, doctor Rajesh Kumar, doctor Vishal Kishore, doctor Vikas Kumar Sinha और डॉक्टर मेजर जेके सिंह रहेंगे।
बिहार बोर्ड ने जारी की कटअप, इंटर के साढ़े पाँच लाख विद्यार्थी होंगे स्कॉलरशिप पोर्टल पर पंजीकृत। जी हां, इंटरमीडिएट के साढ़े पाँच लाख छात्र और छात्राओं को नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर रजिस्टर्ड होने का मौका मिलेगा। एक बार एनएसपी पर रजिस्टर्ड होने के बाद विद्यार्थियों को हर तरह की छात्रवृत्ति की जानकारी मिलेगी। इसके अलावा छात्रों का रजिस्ट्रेशन का कोई शुल्क भी नहीं देना होगा। इसके लिए बिहार बोर्ड ने कोटिवार कटअप जारी किया है। जो छात्र या छात्रा इस कटअप में आएंगे उन्हें एनएसपी में रजिस्टर्ड किया जाएगा। कटअप देखने के लिए आपको बिहार बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, वहां से आप अपना कटअप देख सकते हैं। बिहार में स्वरोजगार के लिए एक ही पोर्टल पर आवेदन कर सकेंगे कैंडिडेट्स। जी हां, बिहार में उद्यमी बनने के लिए किसी भी श्रेणी के लोगों को एक ही पोर्टल पर आवेदन करना होगा। उद्योग विभाग ने मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए एक नया पोर्टल तैयार किया है। जल्द ही उस पर आवेदन का सिलसिला शुरू हो जाएगा। एक ही पोर्टल पर किसी भी श्रेणी के अभ्यर्थियों को आवेदन करने के लिए अलग अलग विकल्प मिलेंगे। राज्य सरकार स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए लोगों को उद्योग लगाने के लिए प्रेरित कर रही है। इसके लिए उन्हें 10 लाख तक की आर्थिक सहायता भी दी जा रही है। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना वैक्सीनेशन के तीसरे चरण के लिए 18 वर्ष से ऊपर वालों का रजिस्ट्रेशन 28। जी हां, बिहार में 18 से 44 साल के लोगों को 1 मई से शुरू हो रहे कोरोना टीकाकरण अभियान को लेकर 28 अप्रैल से निबंधन की प्रक्रिया शुरू होगी। राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार ने ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी जानकारी दी है। उन्होंने साफ किया कि बिना पूर्व निबंधन के 18 से अधिक उम्र वाले कोरोना टीका नहीं ले सकेंगे। उन्होंने कहा कि 18 से 44 सालों के व्यक्तियों के बीच श्रेणी बनाई जा सकती है। राज्य सरकार इस पर विचार कर रही है। इसको लेकर उच्च स्तरीय बैठक में विचार किया जाए। और अंत की बड़ी खबर, गृह मंत्रालय ने राज्यों से कहा जहां एक हफ्ते तक पॉजिटिविटी रेट 10 परसेंट से ज़्यादा आए वहां 14 दिन की सख्ती पाबंदियां जरूरी। जी हाँ, देश में कोरोना के बिगड़ते हालात को देखते हुए केंद्रीय गृह मंत्रालय ने राज्य के लिए गाइडलाइन जारी की है। इसमें कहा गया है कि अब राज्य सरकार को लोगों पर सख्ती करनी होगी। यह भी बताया गया कि कितने प्रतिशत कोरोना केस आने पर कितनी कड़ाई करनी है। केंद्र ने राज्य से कहा कि स्थानीय प्रशासन को ही तय करने दे कि वहां कंटेनमेंट जोन बनाना है और कहां इससे भी ज़्यादा सख्ती करनी है। एडवाइजरी में लिखा है कि किसी इलाके का पॉजिटिविटी रेट लगातार एक सप्ताह तक 10 परसेंट आता है या कहीं अस्पताल में 60 प्रतिशत बेड भर जाते हैं तो वहां 14 दिन की सख्त पाबंदियां लगाएं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के प्रथम राज्यपाल का क्या नाम है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।